हेलो प्यारे बच्चों, welcome to my channel Smart Learning by Neelu Dhingra. आप सभी का बहुत बहुत वेलकम। और आज की टॉपिक है इंग्लिश ग्रामर। इंग्लिश ग्रामर में आज हम पढ़ेंगे vowels एंड देयर साउंड्स। बच्चों, आप लोगों को जब अल्फ़ाबेट्स कराए A B C D Z तक, ए टू जेड, तो उसमें बाकी सारे तो कॉन्सोनेंट हैं, लेकिन क्या आपको पता है उसमें से पांच ऐसे अल्फ़ाबेट्स हैं जो हमारे साउंड प्रोड्यूस करते हैं और जो वॉवल हमारे वर्ड्स को, हमारे सेंटेंसेस में साउंड क्रिएट करते हैं, उन अल्फ़ाबेट्स को हम vowels बोलते हैं। So there are five vowels in our English grammar. वो क्या हैं, आइए देखते हैं। There are five vowels, A, E, I, O and U. ये हमारे पांच वॉवल हैं, A, E, I, O, U. ये तो सिंपल है। बाकी जितने भी अल्फ़ाबेट्स हैं B, C, D, F, G, H, J, K, L, ये सब हमारे consonants हैं। ठीक है, तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि हम इन vowels का कैसे यूज़ करते हैं, इनकी साउंड से कैसे वर्ड्स क्रिएट करते हैं और जिनकी मदद से हमारी रीडिंग जो है, बच्चों की जो रीडिंग है वो बहुत अच्छी हो जाती है। ठीक है, अब वर्ड्स कई बार तो कई बच्चे क्या करते हैं, कुछ वर्ड्स को रट लेते हैं। जैसे उन्हें सिखा दिया बी ए डी बैड होता है और बी ई डी बेड होता है, तो कुछ बच्चे तो रट लेते हैं, उन्हें समझाने की लॉजिक की ज़रूरत ही नहीं पड़ती है। उन लोगों को पता है अगर ये बी ए डी बैड है तो वो गंदा वाला बैड डिनोट कर रहा है, और अगर बी ई डी बेड है तो वो बिस्तर वाला बेड का मतलब उसका बिस्तर वाला बेड है। तो कई बच्चे तो बहुत इस चीज़ को ग्रैब कर लेते हैं ईजिली, लेकिन कुछ बच्चों को हमें विद लॉजिक सिखाना पड़ता है। हर एक वॉवल की साउंड से हम ब्लेंड करके कैसे वर्ड्स बनाते हैं। तो आ, आपको अब साउंड्स बताती हूँ मैं। ए की साउंड, ए वॉवल की साउंड जो है वो क्या आती है, ए। ए वॉवल की साउंड है ए। जैसे अब हम अगर कोई ए से यूज किया हुआ वर्ड जैसे बनाते हैं, जैसे कैट, तो हम इसकी साउंड क्या आई, वैसे हम इसको ए बोल रहे हैं पर इसकी साउंड में हम केट तो नहीं बोलते हैं, हम बोलते हैं कैट। तो इस वॉवल की साउंड हमने मुंह से स्ट्रेच करके कैसे निकाली, ए, तो इसकी साउंड हो गई लॉन्ग ए, cat, bat, rat. Okay, next vowel हमारा ई वॉवल। ई वॉवल की साउंड आती है छोटा ए, जैसे ए, ए, जैसे B E D bed, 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 तो हमने ए निकाला, बेड।
गेट, गेट, गेट। तो ये हो गई हमारी ई वॉवल की साउंड, छोटा ए। अब हम करते हैं अपना next vowel, third vowel, I vowel. I vowel की साउंड हम कैसे निकालते हैं? ई। जैसे बिड, बिड एक वर्ड हम बोलते हैं, इसमें वॉवल आया आई, तो उसकी साउंड क्या हो गई? बी इ ड, बिड, ई साउंड आई। या फिग, फ इ ग, फिग, ये आई वॉवल। अब करते हैं ओ वॉवल की साउंड। ओ वॉवल की साउंड आती है ऑ, जैसे ओ टी अ क ओ ट, कॉट, या फिर जी ओ टी ग ओ ट, गॉट। अ, ओ की साउंड क्या आई? अ, कॉट, गॉट, अ, इसमें मुंह अ हो रहा है हमारा। देन यू वॉवल की साउंड क्या होती है? अ, जैसे एफ यू एन, फ अ न, फन। तो इसमें हमने फ, वैसे हम यू को बोलते हैं यू, एज ए अल्फाबेट हम उसे बोलते हैं यू, लेकिन अगर हम उसकी साउंड की बात करें तो हम यू नहीं बोलेंगे, हम बोलेंगे अ, तभी हमारे वर्ड का फॉर्मेशन होगा। अगर हम बोलेंगे फ्यून तो ये गलत होगा, हमें यहाँ पर बोलना है अ की साउंड लगा के फ अ न, फन, अ की साउंड आएगी। बी यू एन, बन, ब अ न, बन। तो बच्चों ये हो गए हमारे पांच वॉवल और हमने सीखा उनकी क्या साउंड होती है और कैसे वो वर्ड्स में ब्लेंड करके हम बोलते हैं। ए की साउंड हो गई ए, ई की साउंड हो गई ए, छोटा ए, जो हम एक छोटा सा ए बोलते हैं, स्ट्रेच नहीं करते हैं। आई की साउंड हो गई ई, ओ की साउंड हो गई अ, यू की साउंड हो गई अ। Cat, bat, rat, E, bed, get, I, bid, fig. अब आप ये वर्ड्स बोल के देखिए और देखिए कि आप जो साउंड मैंने बताई वही आ रही है, और उससे समझने की कोशिश करिए कि ए ई आई ओ यू की साउंड क्या होती है। अब इसी से रिलेटेड हम नेक्स्ट टॉपिक करेंगे, वो है C V C words. C V C words. देखिए बच्चों, जैसे ही आपको ये फोनिक साउंड समझ में आ जाती है ए ई आई ओ यू की, ये सब क्या है? Phonic sounds. Phonic sounds cover होने के बाद हम वर्ड फॉर्मेशन पे जाते हैं। वर्ड फॉर्मेशन हम कैसे करते हैं? एक्चुअली बेसिकली फोनिक साउंड बच्चों को सिखाने का मतलब यही होता है ताकि वो अपने आप साउंड को ब्लेंड करके कॉन्सोनेंट के साथ वर्ड्स फॉर्म करें, वर्ड्स को रीड कर पाएँ और लिख पाएँ। तो सी वी सी वर्ड, इस सी का मतलब है कॉन्सोनेंट, इस वी का मतलब है vowel and consonant. Consonant, vowel, consonant words. ऐसे वर्ड्स 3 लेटर वर्ड्स, ये हैं 3 लेटर वर्ड्स जिनमें फर्स्ट लेटर कॉन्सोनेंट होता है, जो मिडिल, अ, मिडिल का लेटर है वो वावल होगा और third letter consonant, consonant consonant और मिड में वॉवल, consonant vowel words. तो आइए आगे हम कॉन्सोनेंट वर्ड्स को कैसे साउंड के साथ ब्लेंड करके बनाना है वो सीखते हैं। तो आइए बच्चों, अब हम एक एक करके vowels को ब्लेंड करना सीखेंगे। हमने पहले वॉवल लिया है ए। ए को हम ब्लेंड करेंगे ब, ड, ग, ट, म, न और प के साथ, यानी कि A B, A D, A G, A T, A M, A N और ए पी के साथ कैसे ब्लेंड करना है। जैसे अब आप ए वॉवल को यूज करके 3 लेटर वर्ड्स बनाएंगे। जैसे आपने बनाया सी ए बी, क, ए, ब, कैब, क्योंकि ए की साउंड क्या होती है, ए। तो जब ये दो कॉन्सोनेंट के बीच में आ गया तो इन कॉन्सोनेंट्स को साउंड दे के एक वर्ड बनाएगा। वो वर्ड क्या बनेगा, कैब। क ए ब, ये साउंड है, क ए ब, कैब। अब ये क्या वर्ड है, B plus A plus D, this is sound. तो ब ए ड, बैड, बैड वर्ड बन गया। ऐसे ही ब ए साउंड प्लस जी, तो ये क्या बना, ब, बी का साउंड होता है बै, ए ग, bag, B A T, A sound लग गया, बै ए ट, बैट। ज ए म, ए साउंड लग गया, ज M, jam. P plus A sound plus N, प ए न, पैन। क plus A sound plus P, क्या बन गया, क app, cap. Cab, bed, bag, bat, jam, pan and cap. T A B, ट एब, टैब। बैड के लिए क्या बना दिया हमने, ए डी को यूज करके और क्या वर्ड्स बन सकता है, ये बना बैड, और क्या बन सकता है, lad, L A D, lad, a, bag, rag, sag, bat, फैट, फ एट, फैट, जैम, या फिर हम क्या बना सकते हैं ए एम को यूज करके, जैम, रैम, या फिर रैम या पैम। पैन, ए वॉवल को यूज करके हमने बनाया पैन। जैसे और वर्ड्स हो सकते हैं fan, tan, cap, C A P, A P को यूज करके और क्या क्या वर्ड्स बना सकते हैं, कैप, लैप या फिर टैप। ऐसे कुछ वर्ड्स हम इन वॉवल से बना सकते हैं वॉवल ए की साउंड से। वॉवल ए की साउंड है ए। आइए अब नेक्स्ट वॉवल पर चलते हैं। तो आइए बच्चों नेक्स्ट वॉवल पढ़ते हैं ई। ई की साउंड हमने बताई थी, क्या आती है ई की साउंड, छोटा ए, ए। अगर छोटा सा हम ज़्यादा स्ट्रेच नहीं करते हैं साउंड को, ई की साउंड होती है ए। तो आइए कुछ वर्ड्स, cvc words बनाते हैं और देखते हैं कि हम साउंड यूज करके क्या वर्ड्स बना सकते हैं। जैसे P E N, P plus E की साउंड प्लस एन। अब ई की साउंड है ए, तो प ए न, पेन। ए की साउंड हमने क्या देख करी थी, ए, स्ट्रेच्ड ए। तो अगर हम यहाँ ए लगा देंगे तो इसका वर्ड का मीनिंग ही चेंज हो जाएगा, साउंड के साथ साथ वर्ड का मीनिंग चेंज हो जाएगा। प एन, पैन, ये वो वाला पैन हो जाएगा जिसमें हम खाना बनाते हैं। और ये प ए न कर दिया तो ये पेन, लिखने वाला पेन बन गया। तो आपने देखा एक साउंड की वजह से वर्ड्स के मीनिंग ही चेंज हो गए हैं। और क्या वर्ड्स हम कर सकते हैं ई साउंड से, ग एट गेट, ब एट बेट। और क्या बना सकते हैं, ब ए ग बेग। अब अगर हम यहाँ पर आप बताइए बी ए जी लिख दें तो क्या ये सेम रहेंगे? नहीं, इसका मीनिंग कुछ और है, इसका मीनिंग कुछ और है। अभी हम यहाँ पर ए साउंड कर रहे हैं तो ये बैग और ये बैग अलग-अलग प्रोनाउंस होता है सिर्फ एक साउंड की वजह से। और क्या वर्ड्स हो सकते हैं बैग के बाद? लेग, एल ई का साउंड और ग, लेग। और बेड, ब ए ड, बेड। एम, एम को हम यूज करके क्या बना सकते हैं?
जेम। तो ये सारे वर्ड्स हैं जो ई वॉवल की साउंड से हम CVC words बना सकते हैं। सी यहाँ पर कॉन्सोनेंट क्या है, जी, और टी भी कॉन्सोनेंट है, ये दोनों कॉन्सोनेंट है और E is a vowel sound. तो ये हो गए CVC word. ये हमारे 3 लेटर वर्ड्स होते हैं जिनको हम CVC word, consonant vowel consonant words भी बोलते हैं। आइए नेक्स्ट वॉवल की तरफ चलते हैं, विच इज आई वॉवल। तो आइए बच्चों अब हम आई वॉवल की बात करते हैं। आई वॉवल की साउंड हमने पढ़ी थी, वो क्या आती है, ई। आई वॉवल की साउंड होती है ई। अब आइए cvc words बनाते हैं और देखते हैं कि ई साउंड को हम ब्लेंड करेंगे तो कैसे वर्ड्स बनेंगे। जैसे फर्स्ट वर्ड हम बनाते हैं एफ प्लस आई का Vowel sound प्लस टी। तो आई और Vowel sound और टी, फ, आई का साउंड था ई, फ ई ट, फिट। तो हमने क्या बनाया, फिट, जिसमें एफ क्या है, सी कॉन्सोनेंट, टी क्या है, कॉन्सोनेंट, और आई है Vowel sound. तो ये 3 लेटर वर्ड बन गया फ इ ट, फिट। अब जैसे क आई और ड, के आई डी, इसको हम क्या बोलते हैं, काइड नहीं बोलेंगे, हम इसको बोलेंगे, इसकी साउंड निकालेंगे और इन दोनों के साथ ब्लेंड कर देंगे। क ई ड, किड। ब इ न, बिन। ड इ म, डिम। ब इ ब, बिब। न इ प, निप। तो देखा आपने आई की Vowel sound को यूज करके कितना इजी हो गया इन वर्ड्स को पढ़ना, cvc words को, fit, kid, bin, dim, bib, nip. आई की Vowel sound ई। तो आइए अब हम नेक्स्ट वॉवल की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट वॉवल फोर्थ वॉवल है हमारा ओ। तो आइए अब हम ओ वॉवल के वर्ड सीख लेते हैं। ओ वॉवल की साउंड हमने क्या बताई थी कि ओ वॉवल की जो साउंड आती है वो आती है ओ। तो ओ वॉवल से श-, को यूज करते हुए, ओ वॉवल की साउंड को यूज करते हुए हम cvc words बनाते हैं। जैसे हमने बनाया R O B. So what is R O B? र ओ ब, रॉब। ओ की साउंड आ रही है यहाँ पर, र ओ ब, रॉब।
फ अ ग, फॉग। वैसे हम ओ ओ बोलते हैं, इसमें साउंड आ रही है आ, हमारा मुंह थोड़ा बड़ा खुल रहा है, फॉग। और सी ओ टी, कॉट। और पी ओ पी, पॉप, अ की साउंड आ रही है। रॉब, फॉग, कॉट, पॉप, इन सब में ओ की वॉवल की साउंड आ रही है अ। तो देखा आपने तीन लेटर वर्ड्स कैसे बनाए हमने cvc words ओ के Vowel sound को यूज करते हुए ओ की साउंड निकाली और इतना इजी हो गया कॉन्सोनेंट के साथ ब्लेंड करके इन वर्ड्स को रीड करना। तो आइए अब हम अपने आखिरी लास्ट Vowel sound की तरफ चलते हैं और उनसे वर्ड बनाते हैं। तो आइए अब हम अपना last vowel U vowel sound से ब्लेंड करके cvc words बनाते हैं। यू Vowel sound की, यू वॉवल की साउंड जो है वो आती है अ। क्या आती है? अ। तो अगर हम ये लिखें सी यू पी और इसमें यू की साउंड हम अ करें तो ये क्या बन जाएगा? क अ प, कप। क प्लस यू की साउंड प्लस प ब्लेंड करके क्या बना? कप। म अ ड, मड। ब अ स, बस। क अ प, कप। ब अ ट, बट। ग अ म, गम। देखिए आप, mud, bus, cup, gum, but, इन सब में साउंड जो है वो क्या आ रही है? अ की साउंड आ रही है। यू की, यू वॉवल की साउंड अ आ रही है और फिर हमारे वर्ड्स की फॉर्मेशन हो रही है cvc words की। सो, ये थे पांच वॉवल जिनका हमने ब्लेंड करके कॉन्सोनेंट के साथ cvc words बनाए और देखा कि कैसे साउंड बनती है vowels की और उन साउंड्स को प्रोड्यूस जब होती हैं तो हम cvc words consonant के साथ कैसे बनाते हैं। तो आप बच्चों के लिए Vowel sound का समझना, phonic sound का समझना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि आगे को जो भी इंग्लिश आप सीखेंगे वो इन Phonic words के साथ ही सीखेंगे। जब आपको vowel sound, phonic sound consonant के साथ ब्लेंड करना नहीं आएगा तब तक आप वर्ड्स बनाने में गलतियां करेंगे, वर्ड्स को लिखने में गलतियां करेंगे। तो इसीलिए ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट टॉपिक है छोटे बच्चों के लिए, केजी फर्स्ट क्लास के बच्चों के लिए ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है और इसकी जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस हो, हो सके उतनी पेरेंट्स को बच्चों को करानी चाहिए, क्योंकि इसी, यही बिल्डिंग ब्लॉक्स हैं जिसके ऊपर उनको इंग्लिश के सेंटेंसेस, वर्ड्स लिखने सिखाए जाएंगे।
तो आई होप आपको मेरी वीडियो बहुत पसंद आई होगी और अगर आपके कोई डाउट्स हैं या कोई सजेशंस हैं तो प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ और बच्चों के पेरेंट्स के साथ, ताकि वो भी ऐसे इंपॉर्टेंट टॉपिक मिस ना।